जरोतमन परिवारों को राश्रन स्वामगरी पीए इसमें आटा, चीनी, चावल, दाल, खोगा और दूबी देनिक जरोत की चीज़ें हैं वो सब विनोजी शेकावज भैसाम ने आज अमावस के दिन दी हैं 21 जरोतमन परिवारों को राश्रन स्वामगरी का वित्रण अमावस्या पर निशान्त दा बिग्निंग संस्था के विनोजी शेकावज द्वारा 21 जरोतमन परिवारों को दी गई राश्रन स्वामगरी अमावस्या पर निशान्त दा बिगनिंग संस्ता के विनोद शेखावत द्वारा 21 जरुद्वन परिवारों को राशन सामगरी का वित्रण किया गया कोटला एलाके में राशन सामगरी पाकर सभी परिवारों के चहरे खेल उठे विनोज शेखावत ने एक पहल सेवा संस्ता की माध्यम से इस सेवाकारिर को उपलब्द अंजाम दिया संस्ता के अध्यक्स शेलेश गर्ग ने बताया कि निशांत दसंस्ता ने एक फ्री सेवार्थ एम्बूलेंस भी अजबेर में उपलब्द करा रखी है विनोज शेखावत सेवा कार्यों के लिए हमेशा उपलब्द रहते हैं कोठला छेत्र में किये गए सेवा के इस्पुनीत कार्य में संस्ता के अज्जक्ष शेलिश गर्ग डिंपल मोधी धर्मिंद्र शर्मा अंश गर्ग नीरू गर्ग आदी अन्य लोग मौजूद रहे आज अमावस के दिन चरी विनोजी शेखावत जोकी निशान दा बिग्निंग उनकी संस्ता है ने आज 21 परिवारों को राशन सामगरी देकर उनके साहता किये और हमेशा ही वो साहता गले अक्सर रहते हैं आज हमने अभी प्रगरतिनेगर कोटड़ा सित जरुतमन परिवारों को राशन सामगरी दिये जिसमें आटा चीनी चावल दाल पोवा और जो भी देने जरुत की चीज़ें वो सब विनोजी शेखावत बाहिसाब ने आज अमावस के दिन दिन है बाहिसाब हमेशा मदद कर करते रहते हैं मदद के लिए आगे रहते हैं आपके आपने एक एम्बूलेंस भी लगा रखी है फ्री सेवार्थ आपको बहुत बहुत साथ हुआ सभी की तरफ से शेकावर निशान दा बिगिंग संस्था के और से 21 महिलाओं को राशन वे खादी समगे प्रदान की इनका ह करते हैं इन्होंने सेवार था कि एम्बूलेंस भी लगा रखी है और एक पहल सेवा की और श्री शेलेंदर जी गर्ग और अनुश गर्ग और धर्मेंदर शी शर्वा और डिंपल मोदी आज उपस्तित रहे हैं और साथ ही शेलेश जी गर्ग हमारी से महिलाओं को आगे भी कई सीवा परदान कर चुके हैं, ये भी कही ही 2016 से महिलाओं के लिए राशन बूक, बच्चों बूक्स वगएरा कई चीजय परदान कर चुके हैं और निने ही पाकर सभी महिलाएं बहुत खूश रहती हैम्त है नहीं से विनोजी शेखावत जी का और श्रीमान सेश जी गर् अब दो को दो अब दो